प्रिये दोस्तों एक्ष्टेचिंग एंड टेक्निकल चैनल में आप सबका स्वागत है आज के इस वीडियो में आस्तिन की डियाइन बना कर दिखाएंगे बिल्कुल नई सुन्दर और सरल आसान तरीके से चलें डियाइन बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम आस्तिन का नाप देख लेते हैं तो Ilम का लेंध है साढे-चार इंच आप सब ले लिया है और मसल इसका है 6 इंच 6 Arby साइज यह है 34 यहां हम 1 इंच पे एक मार्क कर लेंगे इस तरीके से उसके बाद हम यहां 1.5 इंच पर एक मार्क रेंगे आईसे इसको हम यहां से राउंड घुमा लेंगे इस तरीके से उसके बाद हम इसको क्या करेंगे इसको हम डेड़ इंच पे एक मार्क करेंगे इस तरीके से यहां हम डेड़ इंच पे मार्क कर लेते हैं यह हम डेजाइन बनाने के लिए इसको मार्क कर रहे हैं तो इस तरीके से आप मार्क कर लिए यहां हम जो मार्क किया है पहले एक इंच पे उसके हिसाब से करेंगे इसको राउंड शेप इस तरीके से यहां पॉइंट बना लेंगे इसका उसके बाद हम इसको खूल लेते हैं खूलने के बाद इसको यह लाइन जो है उसको हम वहाँ ले जाकर मिला दें कि राउंड इस तरीके से और यहां फिर जो बाकी बच रहे हमारा हिसा उसको भी हम इस तरीके से मार्क कर लेंगे यह बहुत ही सरल तरीका है दोस्तों डियाइन बनाने के लिए अब इस गहम क्या करेंगे एक पेपर कोई ले लेंगे नीचे और उसको पेपर पर रखके नीडिल का धागा निकाल देंगे और उस पर शिराई लगा देंगे ताकि हमारे पेपर पर मार्क उसका आ जाए तो इस तरीके से हम धागा निकाल कर इस पर स्टिच कर देते हैं इस तरीके से हम धागा निकाल दिये हैं दोनों लाइन पर हम इस तरीके से मार्क कर लेते हैं नीडिल मार्क आ जाएगा उस पर और उसके बाद हम उसको कटिन कर लेंगे इस तरीके से हम पेपर को कटीन कर लेंगे कटीन करके इस पेपर से मार्किन कर लेंगे और इसी पेपर से हम इसके लिए जो हम एश्टर डिजाइन बनाएंगे कलर का उसको कटीन करेंगे तो इस तरीके से हम कटीन कर लिया इसको अब ऐसे हम बैठाएंगे इसको दूनों साइड से इस तरीके से यहां हम एक सेंटर का मार्क लगा लेते हैं अब यहां भी हम जो पेपर का कटिन किया है उसमें भी हम सेंटर का मार्क कर लेंगे ताकि दोनों सेंटर सेंटर उसका बिल्कुल बराबर आए इस तरीके से यहां हम तोड़ लेते हैं इसको अब इस तरीके से मार्क लेंगे उसको अब यह बिल्कुल परफेक्ट आएगा दोस्तों अब इसका बीच वाला ही साम निकाल देंगे इस तरीके से और यहां हम क्या करेंगे जो हम डियाइन एश्टा फिवरिट लगा रहे हैं उसमें कलर उसमें हैं फ्यूजिंग कर लिए हैं तो आप भी फ्यूजिंग कर लिए फ्यूजिंग करने से फिनिसिंग थोड़ा ज्यादा आता है और यहां हम कटिन कर लेंगे उसको यह हमें चार पल्ले काटने होंगे यानि कि दो सिलिफ के लिए हैं तो इस तरीके से मार्किन कर लेते हैं दुनों को फिर हम कटिन कर लेते हैं कटिन करके आपको हम डियाइन बना कर दिखाएंगे बहुत ही बेहतरियन बिल्कुल निया डिय नहीं दोस्टों तो इस तरीके से आप मार्गिन कर लें फिर इसके हम कटिंड कर लेते हमने 여기서 कंटिंड करके इसको हम ॹेस डिजाइन बना कर आपको दिखाते हैं कि हमारे चैनल से जूड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ने वेल आइकन को फ्रेज कर दें जिसे नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंश सके तो इस तरीके से हम खटीन करेंगे हमारे इस चैनल पर दोस्तों लेडिज और जैंस सभी के लिए कपड़े कटीन और स्टिचिंग करके दिखाया जाते हैं फर्मूले के साथ हमारे जो भ तो इस तरीके से हम इसको कटीन कर लिए हैं यहां हम यह लूप बनाये हैं तो हम आपको यहां एक लूप बना कर दिखा देते हैं तो यह हम सवाइंच का कटीन किया है लूप का तो इस तरीके से हम इसको बना लेंगे लूप को और इसको पलट लेंगे आप इसमें चाहे तो सिंगल कलर ले सकते हैं और चाहे तो डबल कलर ले सकते हैं तो इस तरीके से हम लोप को पलट लिए हैं उसको बाद प्रेस कर लिए हैं तो हम इसमें दो कलर उज़ कर रहे हैं यहां हम एक इसमें फैसिंग काटेंगे तो अगर आपको अस्तर वड़ा ब्लाउज बनाना है अस्तर वड़ा सिलीव बनाना है अस्तियन तो इसमें आपको फेशिंग लगाने का कोई आउ सकता नहीं है अस्तर से आप इसको प्रढ़ लेंगे हम इसमें अस्तर नहीं लगा रहे हैं इसलिए ये फैशिंग लगा रहे हैं तो इस तरीके से फैशिंग को हम पैच करेंगे पैच करके उस पेक सिलाई लगा लेंगे रुक लेंगे अच्छे से इस तरीके से यहां पे हम थोड़ा सा चुनट कर देंगे ताकि सिलिफ यहां पे बढ़ना जाए इसलिए बाजू कभी तु इसलिए थोड़ा सा वहाँ पे — चुर्ण ठम कर देते हाल का ताकि बाजु यहाँ पे फैलने इस तरीके समय यहाँ शिलाई लगा लिए, पैच कर लिए यहाँ पे फलाई लगा लेंगे, ताकि हम पलटने में कोई परसानी नहीं होगी, पॉइंट वहाँ अच्छा से निकल जाएगा, यहाँ एक हम सिलाई लगा लेंगे, आप सिलाई लव की लगा लेंगे, दोनों ही अच्छा होगा, तो हम यहाँ लव की सिलाई लगा लेते हैं, इस तरीके से आप लव की सिलाई लगा लेंगे, उसके बाद हम इसका डियाइन बना कर दिखाते हैं, बहुत ही सुन्दर और सरल डियाइन हैं दोस्तों, इस तरीके से हम दोनों सिलिप में सिलाई लगा लेते हैं, अब इसको हम क्या करेंगे, जो हम बले कलर का फैबरी को कटिन कर रखे हैं, उस पे हम लुपी को इस तरीके से पैच करेंगे, तो पैच करने से पहले हम क्या करेंगे, यहाँ हम देख लेंगे कि हमें कितना दोर लुपी पैच करना है, इसलिए कि हमें उपर सिलाई बाजो चड़ाते समय बाजो ज्वाइंट करते समय मार्जिंग देना होता है तो इसलिए हम वहां कम से कम पाउना इंच मार्जिंग छोड़ देंगे और यहां जहां मोहरी हम finish करते हैं, वहां से डेढ़ हिंज छोड़ देंगे, उसके बाद हम loopy को patch करेंगे, तो इस तरीके से हम loopy को patch कर लेंगे, इसको हम इस side से करेंगे loopy को patch, जिधर से गहर आई है उधर से, अगर हम round की तरफ से करेंगे, तो हमारा loopy सही से नहीं बैट प है, उधर से हम loopy को बिल्कुल सटा कर, चिफका कर, यानि कि patch करेंगे, और दूसरे side जब हम attach करेंगे, तो थोड़ा-थोड़ा, यानि कि 2-2 mm फलका देंगे, ताकि हमारा round ब्रावर बैट जाएगा, तो इस तरीके से हम patch कर लिए हैं, और एक चीज़े यहां और देखना है दोस्तों, loopy को दूसरे side से patch करने के लिए, आप थोड़ा-सा उसमें fullness देना होगा आपको, कम से कम, 1-2 mm, 2 mm आपको fullness देना होगा, इसलिए जब हम उसमें dion बांदेंगे, तो ओ डियाइन बांदने पर खिचता है, तो इसलिए आपको थोड़ा-सा जैसे आप देख रहे है इसमें मैं इसको थोड़ा-सा fullness दे रहा हूँ, इस तरीके से, तो इस तरीके से losing है इसमें, इसको design बनाने में, बांदने में कोई परशानी नहीं होगी, तो इस तरीके से आप loopy, finish कर लेंगे, इस तरीके से, तो पाइपिन आप single लगाई है इसमें, इसलिए कि हम इसको patch कर कर लेंगे, margin कम लिजिए, या piping कच्चा करने के बाद, आप margin को जार दीजिए, जितना चवड़ा आपको piping बनाना है, उतना ही margin रखिए, उससे थोड़ा सा कम रखिए, यानि कि लगभग एक shoot का ही margin इसमें होना चाहिए, तो इस तरीके से margin को जार देते हैं, जारने के इसको हम patch करेंगे, उसके बाद हम डिजाइन इसका बनाएंगे, दिखाएंगे आपको, बहुत एक अफसूरत डिजाइन हैं दोस्तों, तो यहाँ इस तरीके से अच्छे से piping को finish कर लेते हैं, यह piping हमें दोनों साइड में finish करना होगा, यह डिजाइन बनाने के लिए, इसको भी हम finish कर लेते हैं, हमारे चैनल से जूड़े रहने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, और साथ में वेल आइकन को फ्रेस कर दें, जिसे नई वीडियो हम आप तक कसानी से पहुंचा सके, तो इस तरीके से हम इसको भी finish कर लेते हैं, फिर दूसरे साइड भी हमें finish करन होगा, तो यहां भी हम पाइपिन लगा लेते हैं, यहां थोड़ा मार्जिन आप ज्यादा है, तो झाल लेते हैं, जिधर हमें safe है उधर, इसलिए कि safe है तो उधर नहीं बैठेगा, और जिधर round है उधर कोई झालने का आउ सकता नहीं है, तो इस तरीके से हम दूसरे साइड भी पाइपिन को finish कर लेते हैं, हम इस चैनल पे लेडी जेंस सभी के लिए डियाएनिंग का कपड़े, stitching और cutting करके दिखाते हैं, फार्मूले के साथ, बहुत ही आसान और सरल तरीके से, तो जो भी हमारे दोस्त नए शीखने वाले हैं, शीखना चाहते हैं, वो हमारे इस चैनल पे आएं और वीडियो को देखें और असान तरीके से शिलाई करना सीखें, आप भी सीखें और अपने दोस्तों को भी बताएं और सिखाएं, हमारे चैनल के सभी वीडियो देखने के लिए, आप हमारे चैनल को सर्च करें, हेस्टेचिंग एंड टेकनिकल बोल कर भी सर्च कर सकते हैं, और लिख कर भी सर्च कर सकते हैं, तो हमारे चैनल ओफन आएगा, तो लोगों को किलिक करेंगे, लोगों को किलिक करेंगे, उसके बाद सबसे उपर जो वीडियो लिखा होता है, उसको आप किलिक करेंगे, तो ह आपमरे चैनल करेपाई वीडियो आपके सामने आजाएगा。 आप उसमें से कोई साथवी डिजाइन चुन सकते हैं देख सकते हैं , बहुत ही आसान तरीके से हम इस चैनल पे वीडियो बनाते हैं , अफ्रोड करते हैं तो इस तरीके से हम पाइपिन को फिनिश कर लिए दूसरे को भी हम फिनिश कर लेते हैं इसमें हम एक सिलिव को आपको त्यार करके दिखाएंगे इसलिए दोनों सिलिव को दिखाना कोई आउ सकता नहीं है इस लिए उसमें समय जादा लगेगा और आपका समय खराब होगा तो इसलिए हम एक शिलिव को बना कर दिखा देते हैं तो इस तरीके से हम दोनों को finish कर लिए अभी इसको हम किस तरीके से patch करेंगे दोस्तों आसान तरीका है बिलकुल तो ये देख सकते हैं इस तरीके से तो हम इसमें क्या करेंगे दोस्तों बैक जो है पहले बैक को patch करेंगे इसलिए हम friend को उपर रखेंगे तो पहले हम बैक को patch कर लेती हैं उसके बाद friend को patch करेंगे तो यहां हम इस तरीके से नीचे हम देखते आएंगे कि हमारा पाइपिन के जड़ में सिलाई होना चाहिए और नीचे वाला जो हम सिलाई लगाए है उसी पे सिलाई चलना चाहिए तो इस तरीके से हम इसको पैज कर लेते हैं आप देख रहे होंगे दोस्तों डिजाइन कितना अच्छा दिख रहा है तो ऐसे ऐसे डिजाइन हम सिलीप का गले का और पैंट शल्ट का कटिन कुर्टा का कटिन हर चीज कटिन और स्टिचिंग करके दिखाते हैं तो इस तरीके से हम दूसरे डिजाइन को भी इस पे पैज कर लेंगे इस तरीके से यहाँ नीचे भी हम देखेंगे कि नीचे सिलाई हमारा उतरना नहीं चाहिए सिलाई बिलकुल उसी सिलाई पे होना चाहिए जिस पे हम लव की सिलाई लगाए है और यहां हम भी देखेंगे कि शिलाई हमारा उपर से जो पैज कर रहे हैं बिल्कुल पाइपिन के जड़ में ही होना चाहिए इससे क्या होगा कि फिनिसिंग अच्छा आएगा आप देख रहे होंगे दोस्तों कि फिनिसिंग कितना अच्छा आया इसका अब इसमें हम आपको मोती लगा कर दिखा देते हैं कैसे लगाना है आपको तो इस तरीके से बीच सेंटर में आप सुई को ले लेजे और दोनों साइड से पॉइंट थोड़ा थोड़ा पकड़ लेजे ऐसे उसके बाद ऐसे एक बांद देंगे वहां गाठ हम ऐसे खीचने के बाद बिलकुल फर्शेक्टों बैठ जाएगा ऐसे उसके बाद हम इसमें मोटी अटेज करेंगे तो इस तरीके से डिजाइन बनाने में दोस्तों बहुत ही शरल है, बहुत ही असान है और बहुत अच्छा डिजाइन बनता है तो इस तरीके से आप अच्छे अच्छे डिजाइन बना सकते हैं ये डिजाइन जो हम आपको दिखा रहे हैं ये गले पे भी लगाएंगे गले फे भी सुन्दर आएगा और श्लीप भी सुन्दर आएगा तो इसका गला का भी डिजाइन हम बनाए हैं तो गला का डिजाइन आपको देखना है तो इस वीडियो के लिंक पे हम इसका गला का डिजाइन देदेंगे और ये फ्रिंजेस कट ब्लाउज के लिए हम तियार कर रहे हैं सिलेफ तो आपको Francis Cut Blouse का कटीन भी दिखा देंगे इस पर तो हमारे कोई सावी वीडियोद देखते हैं तो उस पर हो सकता है कि किसी किसी वीडियोपे हम किसी किसी डेजाइन का किसी किसी कटीन का लिंक दे देते हैं तो आप कभी लिंक को क्लिक करके देखिए तो इस तरीके से अच्छे से आप इसमें मोती को टक कर दीजे बिल्कुल यहाँ पे हम क्या करेंगे बिल्कुल बिस चेंटर में सुई को ले लेंगे और दोनों तरफ से इस तरीके से हम कर लेंगे और यहाँ टाकी बाहेंगे ताकि वहां में मोती लगाने में कोई फरसाली न आए तो इस तरीके से हम इसको टक कर लेंगे आप देख रहे हैं गे दोस्तों कितना डिजाइन इसका अच्छा दिख रहा है सुन्दर दिख रहा है यहां हम अच्छे से टाकी बांदेंगे डियाइन इस तरीके से होना चाहिए आज तीन की डियाइन बनाना पूरा हुआ वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में वेल आइकन को फ्रेस कर दें जिसी नई वीडियो आप तक असानी से पहुंच सके साथ में लाइफ शेर भे कर दें प्लेस अगले वीडियों फिर विलेंगे नमस्कार